अब हम बनाने जा रहे चिके इसके लिए हमने चिकन लिया है वन केजी है और इसके पीस मीडियम कट करवा लिये हैं ठीक है और इधर हमने 12-15 काजू पानी में डिप करके रखे हैं देखे पानी में डिप किया हुआ है और इधर 15-20 बदाम है जो हमने करम पानी में डिप करके रखे हैं क्योंकि इसका जो स पहले हम चीकिन को मेरिनेट करते है इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून जिंजर गालिक पेस्ट लॉंग पांच पीस लॉंग आठ से दस पेपर कॉन दाल चीनी के दो छोटे टुकरे एलाईची छोटी एलाईची पांच पीस कसूरी मेथी हाफ टीस्पून दही एक तब दही 1 टीस्पून वाइट पेपर पाउडर इसे ग्राइड करके आट करेंगे यह ग्राइंड कर लिया वाइट पेपर पाउडर यह हम आट कर दे रहे है में डालेगे शॉल्ट 1 टीस्पून आप अपने टेस्ट के साब से आट कर लिजे अब हम सेम ग्राइंडर में काजू आड़ करेंगे बदाम हमने चील लिया है देखिए और 6-7 ग्रीन चीली या अब अपने टेस्ट के हिसाब से ग्रीन चीली इसमें ले लीजे और ये सब मिलाके हमें ग्राइंड करके पेस्ट पनाना है अब इसमें हम काजू बदाम का पेर्स एड़ कर देंगे अब इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है कि पूरा चिकन अच्छे से कोट हो जाए अब इसे हम देखे जिस तरह से हमने कवर किया है यह प्लास्टिक से यह आप कोई प्लेट से कवर कर लीजे और इसे मेरिनेशन के लिए रख देते हैं फिरिज में हमने अब कराई में तेल आड़ किये हैं तो तेल यह गरम हो रहा है इसमें हम एक बड़ा साइस का ओनियन इसे देखिए ओमलेट के तरह चौप कर लिए हैं तम फाइन चौप किये हैं इसे आड़ कर देए अब ओनियन को हमें सॉप्ट करना है इसे ब्राउन में करना है तो यह सॉप्ट होने तक इसे इसी तरह से चलाते रहा है यह देखिए ओनियन सॉप्ट हो गया है तो इस स्टेज पर हम मेरिनेट किया हुआ यह चिकन आड़ कर देए अब इसे चलाना है, मिक्स करना है और हर थोड़ी थोड़ी देर पर इसे चलाते रहना कि नीचे बैठे नहीं और चिकन को भूनना है अच्छे तरह से और जो मसाला इसमें आड़ हुआ है वो भी अच्छे से भून जाए तो चिकन और मसाला को अच्छे से भूनना है गदत से बड़ी अधूना है किने तके यह और पहुआ यह तके वाम मसाला पहँआए रहां अच्छे अभी ऊच्छे पार रहाँ वाम यह देखे चिकन का हाफ भूनाई हो चुका है और मसाला भी हाफ भून चुका है और चिकन भी अलड़ी हाफ टेंडर है इस स्टेज पर हम इसमें आड़ करेंगे फ्रेश क्रीम तू टेबल स्पून फ्रेश क्रीम आड़ करेंगे आप चाहे तो दूद का जो बलाई होता है जो उपर जमता है आप उसे भी आड़ कर सकते हैं तू टेबल स्पून फ्रेश करेंगे अब इसे मिक्स करके अब इसे और अच्छी तरह से इसकी भूनाई करनी है यह देखे चिकन का भूनाई हो चुका है तेल पूरा उपर आ गया है तो मसाला भी भून चुका है और चिकन भी भून चुका है देखे गोज जो है हट्टी छोड़ दिया है यहाँ पर देखे तो चिकन गल भी गया है और धुनाई भी हो गया है मसाला और चिकन भूने का तो अब इस स्टेज पर हम इसमें पानी आट करेंगे कि आपको जिस तरह पे ग्रेवी चाहिए ठिक है तो हाफ गिलास डाविएगा हम हाफ गिलास यूज कर रहे आपने जो गिलास देखा उस गिलास से हाफ गिलास ठीक है तो अब इसे कुक होने देना है पानी बॉइल हो जाए पानी थोड़ा सा ड्राइ हो जाए तब तक इसे पकाना है और इसमें आड़ करें हम ग्रीट चिली आप अपने टेस्ट के हसाब से अब अच्छा है तो स्प्रिट करके आड़ कीजिए अगर आपको तीखा खाना है हम स्प्रिट नहीं कर रहे इसी तरह से आड़ कर दे रहे और इसमें जैज़ा हारा धनिया इससे कलर अच्छा हो जाता है वाइट कोड़ने में ग्रीन-ग्रीन हारा धनिया तो कलर फुल अच्छा थुलता है यह देखने में तो अब इसे कवर करके दम पर देंगे ठीक है यह देखिए अब यह रेडी है डिशाओं प्रोने के यह दो हमेश देखने अफले में